विल्कम बैक टू मेरी चो एनल मैं हो नाजिश आज मैं फिर आपके लिए लेकर रहा हूं एक ब्यूटी गैजट जो की बहुत ही जादा ट्रेंड में है एंड वैरल हो रही है तो मैंने सचा मैं भी उसे परचेस करूं और एप के साथ रिव्यू शेयर करूं वो जो ब्यूटी गैजट है वो कुछ इस तरीके से पैकेशिंग में हमें रिसीव होता है मैंने इसे फ्लिपकार्ट से परचेस किया था यह फ्लिपकार्ट अमेजोन मिंत्रा और नाइका वगएरा पर हर जगा अवेलेबल है तो मैं इसे आपको पहले ऑपन करके दिखातो फ आप यहां से वाटर फिल कीजे एंड इसे 10-12 आवर के लिए फ्रीजर में रख दीजे और जब यह बर्फ हो जाए तो आप इससे निकाल के यूज कर लीजे मैंने आपको दिखाने के लिए इसमें पहले ही इसमें फिल करके रखाता है मैंने इसमें क्यूकंबर को एड किया है अब चाहिए तो कोई भी आप अपना फेवरेट फू जो भी आपको स्कीन पर लगाना वह इसमें आप डालके और कर सकती है तो फिर आप अउनली और प्लेन वाटर भी रख सकती है तो पहले मैं इसे आपको यूज करके दिखाते हूं कि इसे यूज कैसे करना है आपको हलके हाथों से अपने फीस पर ऐसे हलके हलके हाथों से रब करना है आइस के पास फोरेट एरिया चेंड नेक अराउंड हर रगा इससे हलके हाथों से रब करते हुए मसाज कीजिए एंड एट टू टेन मिनट्स के लिए आप इस तरीके से मसाज कीजिए तो आपने देख लिया किसे किस तरीके से यूज करना है और इसके मिल्कुल लाइट सा फील कर रही है बहुत ही जादा अच्छा लग रहा है गर्मी के दिनों में अगर हम आइस मसाज ले ले तो अब हम बात कर लेते हैं कि इसके क्या क्या बेनिफिट्स आप जानते हैं कि हम बहुत लॉंग टाइम से आइस का यूज किया जा रहा है अपने स्कीन को अपने फेस को और भी जादा ब्यूटी करने के लिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि हम आइस जबसे ये रोलर नहीं था तो हम आइस क्यूब लेते थे अब ये एक टावेल में रखते ते अंद इसको अपने फेस भी हम हल्के हलके आतों से मसाज करते रही हो जा रही है तो जब से मैंने इसे रोलर को परचेस किया ना तब से मुझे मसाज़ करना बहुत ही ज़्यादा इसी हो गया बस मैं इसमें फिल करते हो फीजर में रग देते हो और दें निकालके उसे मसाज कर लेती हूं सो अब हम बात करेंगे इसके क्या क्या benefits है सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आइस के लिए आइस में जो puffiness हो जाती है अगर जादा हम मोबाइल देखते हैं या laptop पे काम करते हैं तो हमारी आइस जो बहुत जादा ठकी ठकी सी feel करती है जो हम इसे जब use करते हैं से हलके हाते हैं स इसे मसाज करते हैं जो आइस परफीनेस होती है वो दूर हो जाती है आइस मसाज से स्कीन जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वो बढ़ जाता है जिससे हमारी स्कीन की जितने भी प्रॉब्लम होती है वो दूर हो जाती है और हमारा स्कीन और भी ज्यादा हेल्दी हैं ग्लोइं लेते हैं तो इन रीजन से डाइक सरकल होने लगती है तो हमें डेली 10-10 मिनट बहुत है के लिए आगर हम मसाज कर ले तो हमारी यह प्रॉब्लम भी दूर हो जाते हैं तो गर्मियों के दिनों में हमें एकने की ज़्यादा प्रॉबलम होती है जो हमारी ओएल निकलते हैं उसक यह फटा देता है एंड थार विमिन इसका इसका बेनिफिटस है यह कि हमारे जो अरली एजिंग साइन्स होती है इससे भी यह होने से रोकता है इसके बहुत सारा बेनिफिटस हमारी स्कीन पर एंड किया आप जानते हैं कि आइस जो होता है वह एक तरह से हमारे प्राइमर का अभी काम करता है जब हम क्या करता है कि सौरी फाउंडेशन जब हम अपलाई करते हैं अगर हम उस फाउंडेशन लगाने से पहले अगर हम 5-10 मिनिट्स के लिए आइस मसाज ले ले तो हमारा जो बेस होता है न वह बहुत ही जादा लॉंग लास्टिंग हो जाता है तो इस तरीके से हमारे फीज पे मारे स्कीन के लिए आइस मसाज बहुत ही जाधा अच्छा होता है तो अगर आपको मेरे ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लिस वीडियो को लाइक किजे जैनल को सब्सक्राइब किजे अपने फ्रेंड्स और फैम्ली के सब्सक्राइब किज अच्छा सी सब्सक्राइब किजे़ किजे.''